हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है mrtecher चैनल की एक और वीडियो में। दोस्तों, आपने इस तरह के फ़ोटो और वीडियो देखी होंगी। अब आपके मन में ख्याल आता होगा कि इस तरीके के फ़ोटो हम कैसे बना सकते हैं। आप बस इतना मत सोचिए, बहुत ही सिंपल है। अगर आपने हमारी इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लिया तो आप इस तरह के फ़ोटो बनाना सीख जाएंगे पाँच मिनट के अंदर अंदर। हंड्रेड परसेंट आप मुझसे गारंटी ले लीजिए। आप पाँच मिनट तक मेरी वीडियो को देख लीजिए और इसके बिल्कुल भी ना करें। उसके बाद आप इस तरह के बहुत सारे फ़ोटो बनाना सीख जाएंगे कि किस तरीके से इस तरह की फ़ोटो बनाना है और अपने दोस्तों के फ़ोटो बनाना है। किसी के भी फ़ोटो आप बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र में चले जाना है या फिर किसी भी ब्राउज़र में जाने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है Microsoft image creator. Microsoft image creator search करने के बाद आपको फर्स्ट नंबर वाले ऑप्शन पर आपको आ जाना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ऊपर एक बॉक्स आएगा। इस बॉक्स में आपको एक टेक्स्ट नोट लिखना है, ठीक है। वो नोट मैं आपको जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। तो आपको क्या करना है, वो नोट यहाँ से लिखना है। तो वो नोट कहाँ पर है, यहाँ से मैं पहले कॉपी कर लेता हूँ। ये नोट है, आपको यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर मैं जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगा, वहाँ से आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर कॉपी कर सकते हैं या लिख सकते हैं, ठीक है। कॉपी कर लिया है मैंने। कॉपी करने के बाद मैं जाता हूँ यहाँ पर। अब इस बॉक्स में मैं इस तरह की इसे पेस्ट करता हूँ। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बहुत ही बड़ा जो है लिखा हुआ है create a three D illustration of a animated character, ठीक। तो आपको ये कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर इतना चेंजेस करना है, ठीक। इतना यहाँ पर जो भी सोशल मीडिया रहेगा तो आपको INSTAGRAM, तो सोशल मीडिया नाम चेंज कर दिया, INSTAGRAM करना है। अब नीचे आना है, नीचे यहाँ पर आपको सिर्फ name चेंज करना है। आप देख पा रहे हैं name आप अपना लिखना है या जिसका भी लिखना चाहते हैं। तो यहाँ पर ये name लिख दिया है। name लिखने के बाद यहाँ पर आपको किसी भी कैरेक्टर में छेड़छाड़ नहीं करनी है, आपको डायरेक्ट क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों जब भी आप यहाँ पर नोट डालकर क्रिएट करेंगे अपने फ़ोटो को तो आपसे माइक्रोसॉफ्ट लॉगिन करने को बोलेगा। अगर आपका पहले से अकाउंट है तो लॉगिन कर लीजिए, अगर नहीं है तो आप क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक करके माइक्रोसॉफ्ट पर अपना एक नया अकाउंट बना लीजिए। उसके बाद ही इस तरह के फ़ोटो आपके क्रिएट हो पाएंगे। दोस्त क्रिएट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये थोड़ी देर लोडिंग चलेगी, तो आपको लोडिंग चलने देना है। उसके बाद आपके सामने जो भी रिजल्ट आएगा बहुत ही ज़बरदस्त और गजब का रिजल्ट आने वाला है। तो थोड़ी देर वेट करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं मुश्किल से 10 सेकेंड नहीं लगे होंगे, उसके बाद मेरे सामने रिजल्ट बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं फ़ोटो पर मैं क्लिक करके देखता हूँ। यहाँ से आप दोस्तों देख पा रहे हैं कितना गजब का, कितना ज़बरदस्त तरीके से जो है फ़ोटो बनकर निकला है। इस तरीके से फ़ोटो बहुत ज़्यादा trending में चल रहे हैं। आप भी अगर इस तरह के फ़ोटो बनाना चाहते हैं, यहाँ पर INSTAGRAM मैंने लगाया है, INSTAGRAM की जगह पर आप व्हाट्सअप भी लिख सकते हैं, TWITTER भी लिख सकते हैं, Telegram भी लिख सकते हैं, स्नैपचैट भी लिख सकते हैं, कुछ भी किसी का भी लोगो ए टू जेड यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ से ये देख रहे हैं आप कितना ज़बरदस्त फ़ोटो। तो मुझे डाउनलोड कैसे करना है, यहाँ पर यहाँ पर तीन डॉट पर क्लिक करना है, डाउनलोड के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फ़ोटो हमारा डाउनलोड होकर तैयार हो जाएगा। उसके बाद दूसरा फ़ोटो मुझे डाउनलोड करना है, तो इसी तरह से दूसरा फ़ोटो भी मुझे डाउनलोड कर लेना है। सारे फ़ोटो इसी तरह से मुझे डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये फ़ोटो भी गया डाउनलोड में और ये वाला फ़ोटो भी गया डाउनलोड में, ठीक है। अब आप चाह रहे हैं कि मैं जो है INSTAGRAM का लोगो चेंज करूं, तो यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर INSTAGRAM लिखा है, INSTAGRAM को कट कर देना है। अब यहाँ से लिखना है स्नैपचैट, या आप जो भी एप्लीकेशन यहाँ से सोशल मीडिया लगा सकते हैं वो यहाँ से नाम लिख दीजिए, स्नैपचैट, व्हाट्सअप, INSTAGRAM, TWITTER, कुछ भी। उसके बाद आपको थोड़ी देर फिर से वेट करना होगा, ठीक है। तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं स्नैपचैट के फ़ोटो भी बनकर बिल्कुल तैयार हैं। तो यहाँ से फिर से मैं फ़ोटो देख लेता हूँ। फ़ोटो देखने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं फिर से मैं यहाँ बहुत सारे फ़ोटो मेरे शो हो जाएंगे। तो मैं यहाँ से ये फ़ोटो डाउनलोड कर लेता हूँ। ये, ये फ़ोटो गया डाउनलोड में और ये वाला भी फ़ोटो गया डाउनलोड में। तो इस तरह से आप कोई भी फ़ोटो बना सकते हैं, ठीक है, और डाउनलोड कर सकते हैं, सिंपल ही है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you दोस्तों।